इंसानियत नहीं है ऐसा कैसे कह सकते हैं कुछी देर पहले मेरे ही साथ कितने लोगों ने कितनों की जान बचाई है कोई भूकंप या सुनामी जैसे खतरनाथ डिजास्टर्स होने के बाद ही हमारे अंदर की इंसानियत जाती है आज की इस भाग दोड़ भरी जिन्दगी में हमारे पास भगल वाले इंसान को देखने की भी फुर्जट नहीं है अगर हम कुछ देखते हैं तो वो है सेलफोन स्क्रीन, कंप्यूटर स्क्रीन, टीवी स्क्रीन कहीं बाड़ाने पर ही अंदर की इंसानियत जाग जाती है बाकी वक्त तो सिर्फ लाइक करने में और शेर करने में निकल जाता है आप के पगल वाले इंसान को लाइक कीजिए अपनी हिम्मद शेर कीजिए, प्यार शेर कीजिए भैरव में जो सेडिजम था वो हमारे अंदर भी है, बस उसमें 15% था और हम सब में 4% ये कभी एक पती अपने बीवी बच्चों पर दिखाता है, एक मालिक उसके नीचे काम करने वाले अपने नौकर पर दिखाता है, अधिकारी आम जनता पर दिखाते हैं, भैरव को मार कर हम करना है, और उससे बदले में कुछ भी ना चाहना, यही इंसानियत है, यही मानवता है